नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों आज की ये वीडियो खासकर आरपीएफ स्पेशल है। इस वीडियो में आरपीएफ से संबंधित मैं 10 क्वेश्चंस GENERAL KNOWLEDGE के लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस साबित होंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आपसे किसी भी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यह वीडियो केवल डिफेंस के एग्जाम्स जैसे army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF and other defence exams को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इस वीडियो में एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण है और आपको यह वीडियो एंड तक देखना चाहिए। और एग्जाम्स में निश्चित सफलता प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों ये केवल डिफेंस से की ही GENERAL KNOWLEDGE के 10 क्वेश्चंस होंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट GENERAL KNOWLEDGE के क्वेश्चंस हैं। दोस्तों ये आरपीएफ के और डिफेंस के एग्जाम्स में कई बार रिपीट होते रहते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों आज की वीडियो का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की अधिक संभव संख्या क्या है? किसी राज्य के विधानसभा के सदस्यों की अधिक संभव संख्या क्या है? तो किसी राज्य की जो विधानसभा होता है उसके सदस्यों की अधिक से अधिक संभव संख्या कितनी हो सकती है? तो दोस्तों विधानसभा के राज्यों की जो अधिक से अधिक संभव संख्या हो सकती है वो 500 हो सकती है। मतलब 500 से ज़्यादा किसी भी राज्य के विधानसभा के सदस्यों की संख्या नहीं हो सकती। तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए 500। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति के कार्यों का निर्वहन कौन करता है? तो दोस्तों जब राष्ट्रपति अनुपस्थित होता है तो उसके जो कार्यों की निर्वहन होता है उसकी ड्यूटी उपराष्ट्रपति करता है। लेकिन क्वेश्चन है यहाँ पर कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों ही अगर अनुपस्थित हों तो उसके कार्य तो राष्ट्रपति के कार्यों का निर्वहन कौन करता है? तो दोस्तों इस स्थिति में भारत के राष्ट्रपति के जो कार्यों का निर्वहन होगा वो भारत के मुख्य न्यायाधीश मतलब CJI, chief justice of India करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, जिस समय भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई उस समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? जिस समय भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई उस समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? ऑप्शन हैं आपके option A Mountbatten, option B Attlee, option C Wavell and option D Churchill. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री का आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी एटली। जब भारत के लिए 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी तब इंग्लैंड में जो प्रधानमंत्री थे उनका नाम था एटली। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी एटली। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर फोर, मुगल प्रशासन को दिल्ली में सुल्तानों से विभिन्न भिन्न विचारों तथा सिद्धांतों पर स्थापित करने का काम मुख्यतः किसका था? ऑप्शन है आपके option A Akbar, option B Babur, option C Jahangir and option D Shahjahan. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी बाबर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर फाइव, मगध साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? मगध साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन है आपके Bimbisara, option B Ajatashatru, option C Udayan and दोस्तों आपका ऑप्शन डी है कालाशोक। तो दोस्तों मगध साम्राज्य का अंतिम शासक था ऑप्शन डी कालाशोक। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी कालाशोक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आपसे किसी भी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूँ GENERAL KNOWLEDGE, करंट अफेयर्स और जॉब नोटिफिकेशन से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियोस। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और दोस्तों मैं आपके लिए बताना चाहता हूँ कि यह इस वीडियो की पीडीएफ आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों पीडीएफ को अगर आपको डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो में जो भी जितने भी क्वेश्चन है उसकी एक पीडीएफ फाइल बनाकर उसका जो लिंक है डाउनलोड करने का वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहां से जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? ऑप्शन है आपके option A Subhash Chandra Bose, option B Bal Gangadhar Tilak, option C है दोस्तों आपका भगत सिंह एंड ऑप्शन डी आपका है दोस्तों राजगुरु सॉरी सुखदेव। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी भगत सिंह। इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था दोस्तों भगत सिंह ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों आज का क्वेश्चन नंबर सेवन, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम 1993 के तहत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय कहाँ होगा? तो ऑप्शन हैं आपके option A Uttar Pradesh, option B Delhi, option C Madhya Pradesh and दोस्तों आपका ऑप्शन डी है पंजाब। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी दिल्ली। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय कहाँ पर होगा? दिल्ली में। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी दिल्ली। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर एट, एक प्राकृतिक परिघटना जो प्रदूषण के कारण हानिकारक बन जाती है वह है। ऑप्शन से आपके वैश्विक तापन, ऑप्शन बी है पारिस्थितिकीय संतुलन एंड दोस्तों आपका ऑप्शन सी है पादप प्रभाव और दोस्तों आपका ऑप्शन डी है मरुस्थल। तो क्वेश्चन नंबर एट का आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी पादप प्रभाव। एक प्राकृतिक परिघटना जो प्रदूषण के कारण हानिकारक बन जाती है वह है पादप ग्रह प्रभाव। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किस चिर प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री ने भारत आर्थिक विकास का व्यवस्थित सिद्धांत दिया? निम्नलिखित में से किस चिर प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री ने आर्थिक विकास का व्यवस्थित सिद्धांत दिया? ऑप्शन है आपके T R Iles, option B David Ricardo, option C Adam Smith and option D J S Mill. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन का आपका करेक्ट आंसर होगा option C J S Mill. Sorry दोस्तों, ऑप्शन सी एडम स्मिथ। तो टेन नंबर टेन क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का हमारा लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राज्यसभा का सदस्य होने के नाते, सॉरी राज्यसभा का सदस्य होने के लिए किसी भी व्यक्ति की उम्र कम से कम वर्ष होनी चाहिए। मतलब राज्यसभा का सदस्य होने के लिए किसी भी व्यक्ति की कम से कम उम्र कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं दोस्तों। ऑप्शन ए तीस, ऑप्शन बी अट्ठाईस, ऑप्शन सी पैंतीस एंड ऑप्शन डी पच्चीस। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए तीस। तो राज्यसभा के सदस्यों के लिए जो राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए जो कम से कम उम्र आयु होनी चाहिए वो तीस वर्ष होनी चाहिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर, सॉरी इस वीडियो में केवल दस ही क्वेश्चन थे दोस्तों। Thanks for watching. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।